नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम उत्तराखंड करंट अफेयर को यहाँ पे कवर करेंगे। जैसे आप सभी जानते हैं, जो विंसर ईयर बुक का 2023 का एडिशन है, जिसमें आपका पूरा 2022 का करंट अफेयर शामिल है, उसकी नई बुक आ चुकी है। आज के इस वीडियो में हम पूरा विंसर 2023 की जो बुक है उसके उत्तराखंड करंट अफेयर को हम यहाँ पे कवर कर जाएंगे। जो आपका हाल ही में पेपर हुआ था 18 तारीख को, उसमें भी जो उत्तराखंड करंट अफेयर के आपके क्वेश्चन पूछे गए थे, कई सारे क्वेश्चन डायरेक्ट इसी बुक से जो 2023 का एडिशन है यहां से आपको देखने को मिले थे। तो आज के इस सिंगल वीडियो में हम पूरी विंसर की बुक का जो करंट अफेयर है पूरे एक साल का, जिसमें हम उत्तराखंड विधानसभा चुनाव के बारे में बात करेंगे, उत्तराखंड का जो नया मंत्रिमंडल बना है उसके बारे में बात करेंगे, महत्वपूर्ण सीटों पर चार धाम के विधायक उनके बारे में बात करेंगे, उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था, उत्तराखंड का बजट, घटनाक्रम, महत्वपूर्ण नियुक्तियां, महत्वपूर्ण व्यक्ति, पुरस्कार, रैंकिंग, सारा केवल उत्तराखंड का करंट अफेयर हम यहां पे कवर कर जाएंगे। इससे पहले हमने विंसर ईयरबुक को भी कवर किया है, जिसमें आपको उत्तराखंड करंट अफेयर के जो अदर टॉपिक्स हैं जैसे योजनाएं, नीतियां, वो आप उस सीरीज में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे उत्तराखंड विधानसभा चुनाव के बारे में। इसी प्रकार मैंने नोट्स बनाए हैं और बिल्कुल टू the point notes आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में पांचवें विधानसभा चुनाव की घोषणा कब की गई थी? तो देखिए, उत्तराखंड में 2022 में चुनाव हुए थे, पांचवें विधानसभा चुनाव। इनकी घोषणा 8 जनवरी 2022 को चुनाव आयोग ने करी थी। ठीक है, मतदान कब हुआ था उत्तराखंड में? मतदान हुआ था 14 फरवरी 2022 को। कितने उम्मीदवार थे इस बार विधानसभा चुनाव में? 632। ठीक है, मतदान प्रतिशत कितना था 2022 में? कितना मतदान प्रतिशत हुआ? ये हुआ पैंसठ दशमलव सैंतीस प्रतिशत। इसे आपने याद करना है। ठीक है, पिछले बार का 2017 में पैंसठ दशमलव साठ था, अब की बार पैंसठ दशमलव सैंतीस प्रतिशत था। ठीक है, सबसे ज्यादा मतदान किस जिले में हुआ? तो उत्तराखंड में सबसे ज्यादा मतदान हरिद्वार जिले में हुआ। हरिद्वार में लगभग चौहत्तर दशमलव सतहत्तर प्रतिशत मतदान हुआ था। ठीक है, सबसे कम मतदान की बात करें, सबसे कम मतदान अल्मोड़ा में हुआ था, लगभग तिरपन प्रतिशत के करीब यहां पे मतदान हुआ। तो इसे भी आपने याद करना है। ठीक है, पूरी लिस्ट आप यहां पे देख सकते हैं किस जिले में कितना प्रतिशत मतदान हुआ था।
इसके अलावा मतगणना की बात करें तो वोटों की काउंटिंग कब हुई थी? रिजल्ट आया था 10 मार्च 2022 को, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट डेट्स हैं और Ukpsc अभी आप आगे देखेंगे डायरेक्ट विंसर से आपके कई सारे क्वेश्चन उठा लेता है, ठीक है। मतगणना होती है 10 मार्च 2022 को। मुख्यमंत्री कौन बनते हैं? पुष्कर सिंह धामी। इंपॉर्टेंट ये है कौन से क्रम के मुख्यमंत्री हैं, तो पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड के 12वें मुख्यमंत्री बनते हैं। हालांकि ये अपना चुनाव हार जाते हैं, खटीमा विधानसभा से ये लड़े थे, हार जाते हैं। इनके लिए फिर चंपावत की जो सीट है उसे खाली की जाती है। वो सीट कौन खाली करते हैं, क्वेश्चन बन जाएगा। चंपावत में कैलाश चंद गहतोड़ी ये जीते थे, इन्होंने सीएम धामी के लिए अपनी सीट को खाली किया, फिर सीएम धामी चंपावत से चुनाव लड़े, उपचुनाव, और फिर वो जीते यहां पर, ठीक है। तो इसे आपने याद करना है। कहां से लड़े? चंपावत से उपचुनाव लड़े। पहले कहां से लड़े थे? खटीमा से। सीट किसने खाली करी है? सीट खाली करी है कैलाश चंद्र गहतोड़ी ने, ठीक है। पांचवी विधानसभा में कितनी महिलाएं जीत कर आई हैं? तो उत्तराखंड में जो विधानसभा चुनाव हुए पांचवें 2022 में, इसमें कुल 8 महिलाएं जीत कर आई हैं, ठीक है। इससे पहले के जो 4 विधानसभा चुनाव थे 2002 और 2007, इन दोनों में चार-चार महिलाएं जीती। 2012 और 17, इन दोनों में पांच-पांच महिलाएं जीती। लेकिन अब की बार कितनी महिलाएं जीती हैं? 8 महिलाएं, ठीक है। चलिए अगला था यहां पे जो आपको याद करना है, चार धाम के विधायक। हाईकोर्ट के एक पेपर में आपसे मिलान करने के लिए आ गया था, एक तरफ आपके चार धाम दिए थे और दूसरी तरफ विधायक दिए थे कि इनका क्रम लगाइए। तो कम से कम चार धाम के विधायक आपको पता होने चाहिए, ठीक है। गंगोत्री की बात करें, गंगोत्री से विधायक हैं सुरेश सिंह चौहान जो कि बीजेपी के हैं। यमुनोत्री से संजय डोभाल जीते हैं, ये निर्दलीय हैं। केदारनाथ से शैला रानी रावत जीती हैं, ये बीजेपी की हैं। और बद्रीनाथ से राजेंद्र सिंह भंडारी जीते हैं, ये कांग्रेस के हैं। तो चार धाम के विधायक एक बार पेपर में पूछा गया था, इनको आपने याद करना है, ठीक है। ऋतु खंडूड़ी भूषण किस क्रम की विधानसभा अध्यक्ष बनी है? देखिए ऋतु खंडूड़ी कोटद्वार से ये विधायक हैं, ठीक है। कहां से लड़ी थी? कोटद्वार की ये विधायक हैं और ये पहली महिला हैं जो विधानसभा की अध्यक्ष बनी है। उत्तराखंड विधानसभा की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला कौन है? ऋतु खंडूड़ी भूषण। कहां से चुनाव लड़ी है? कोटद्वार विधानसभा से। किस क्रम की है? महिला में तो पहली है, लेकिन अगर हम क्रम देखें ये उत्तराखंड की छठी विधानसभा अध्यक्ष हैं। इनको आपने याद करना है, ठीक है। क्वेश्चन यहां से बन जाएगा।
इनसे पहले के विधानसभा अध्यक्षों की बात करें तो इनसे पहले कौन-कौन थे? अंतरिम विधानसभा में प्रकाश पंत थे, ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। दूसरी जो पहली विधानसभा चुनकर आई थी 2002 में, अंतरिम में प्रकाश पंत, पहली विधानसभा में यशपाल आर्य, दूसरी विधानसभा में हरबंस कपूर, तीसरी विधानसभा में गोविंद सिंह कुंजवाल और चौथी विधानसभा में प्रेमचंद अग्रवाल विधानसभा के अध्यक्ष थे। अब कौन सी विधानसभा है? अब चल रही है पांचवी और इसकी अध्यक्षता है ऋतु खंडूड़ी, जो कि पहली महिला अध्यक्ष हैं, ठीक है। अगला है, पांचवी विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर कौन बने थे? यह भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। प्रोटेम स्पीकर बने थे बंशीधर भगत, बीजेपी के नेता हैं। बंशीधर भगत को पांचवी विधानसभा में प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया गया था, राज्यपाल ने इनको शपथ दिलाई थी। देखिए, जब विधायक चुनकर जाते हैं तो उनमें से एक व्यक्ति को प्रोटेम स्पीकर राज्यपाल नियुक्त करते हैं, फिर वो प्रोटेम स्पीकर सभी सदस्यों को शपथ दिलाता है और फिर जो प्रॉपर अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं विधानसभा के, उनका चुनाव होता है। तो प्रोटेम स्पीकर का मेन काम क्या होता है? सदस्यों को शपथ दिलाना। अब की बार किसने दिलाई है? बंशीधर भगत ने, ठीक है। इसके अलावा पांचवी विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष किसे चुना गया है? तो नेता प्रतिपक्ष चुना गया है यशपाल आर्य को। इनको भी याद करेंगे, यानी कि पांचवी विधानसभा में विपक्ष के नेता कौन है? यशपाल आर्य, ठीक है। वर्ष 2022 में लगभग कितने श्रद्धालुओं ने चार धाम यात्रा करी थी? तो देखिए, ऐसे क्वेश्चन आपसे Ukpsc के पेपर में आपको बहुत देखने को मिलेंगे। 2022 के वर्ष में अगर हम बात करें, 45 लाख से ज्यादा श्रद्धालुओं ने चार धाम यात्रा की है। तो ये नंबर आपको याद करना है, 45 लाख से ज्यादा। आपको ऑप्शन, ऑप्शन दे देगा लगभग 35 लाख, लगभग 40 लाख, लगभग 45 लाख, इस तरीके से। तो आपने याद करना है लगभग 45 लाख लोगों ने चार धाम की यात्रा करी है 2022 में, ठीक है। अगली जो इंपॉर्टेंट घटना हुई उत्तराखंड में करंट अफेयर के लिए जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केदारनाथ यात्रा। प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री बनने के बाद प्रधानमंत्री मोदी छठी बार केदारनाथ यात्रा में आए। कब आए थे? 21 अक्टूबर 2022 को उन्होंने केदारनाथ की यात्रा करी। अब की बार सिर्फ केदारनाथ नहीं आए थे, यहां पर उन्होंने पूजा अर्चना करी, कुछ यहां पर उन्होंने शिलान्यास करे, उसके बाद वो बद्रीनाथ धाम में भी गए थे। केदारनाथ वो छठी बार आए थे, बद्रीनाथ धाम में वो दूसरी बार गए थे प्रधानमंत्री बनने के बाद। एक तो आपको यात्रा का क्रम पता होना चाहिए। क्या महत्वपूर्ण घटनाएं हुई यहां पर, उनको देखते हैं। पहली चीज तो ये याद करेंगे कब आए थे, 21 अक्टूबर 2022 को, ठीक है।
गौरीकुंड से केदारनाथ धाम तक रोपवे परियोजना की उन्होंने आधारशिला यहां पे रखी, ठीक है। यानी कि दो रोपवे उत्तराखंड में बनाए जाएंगे, उन्होंने यहां पर उसका शिलान्यास किया। कौन-कौन से? एक गौरीकुंड से केदारनाथ धाम तक, दूसरा गोविंद घाट से हेमकुंड रोपवे, ठीक है। इनकी लंबाई, इनका खर्चा, इनका टारगेट कब तक ये पूरे होंगे आपसे पूछा जाएगा। तो उन्होंने आधारशिला रखी गौरीकुंड से केदारनाथ धाम तक रोपवे की। इसकी लंबाई होगी 9.7 किलोमीटर और इसको बनाने में जो खर्च आएगा बारह सौ सड़सठ करोड़ रुपए इसमें लगेंगे, ठीक है। उसके बाद प्रधानमंत्री बद्रीनाथ धाम गए, वहां पर उन्होंने गोविंद घाट से हेमकुंड रोपवे परियोजना का शिलान्यास किया और ये रोपवे लगभग 12.4 किलोमीटर लंबा होगा। ये वाला रोपवे 9.7, ये वाला रोपवे 12.4। इसको बनाने में लगभग ग्यारह सौ तिरसठ करोड़ रुपए यहां पर लगेंगे। इन दोनों रोपवे को कब तक टारगेट रखा गया है पूरा करने का? इन दोनों को रखा गया है जून 2026 तक। तो इसे भी आपने याद करना है, ठीक है, कि ये जो रोपवे बनाए जाएंगे दोनों की लंबाई पता होनी चाहिए और कब तक बनेंगे, जून 2026 तक इसका टारगेट रखा गया है, ठीक है। तो ये प्रधानमंत्री की केदारनाथ बद्रीनाथ यात्रा को लेकर के आपसे जो फैक्ट पूछे जाएंगे इनको आपने याद करना है, ठीक है। राज्य के बैडमिंटन खिलाड़ी लक्ष्य सेन ने बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों में कौन सा पदक जीता था? तो राज्य के काफी प्रसिद्ध बैडमिंटन खिलाड़ी हैं लक्ष्य सेन, इन्होंने बैडमिंटन में स्वर्ण पदक जीता था राष्ट्रमंडल खेलों में, जो कि बर्मिंघम में आयोजित हुए थे। क्वेश्चन बन सकता है। इसके अलावा इन्होंने 2022 में इंडियन ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट भी जीता। इस टूर्नामेंट को जीतने वाले ये तीसरे भारतीय खिलाड़ी भी बने, तो इसे भी आपने याद करना है। कहाँ के हैं? उत्तराखंड के हैं। भारत के दूसरे सीडीएस कौन बने हैं? देखिए, जो भारत के पहले सीडीएस थे जनरल बिपिन रावत, वो भी उत्तराखंड से थे, पौड़ी से उनका संबंध था। इसी प्रकार जो दूसरे सीडीएस बने हैं भारत के, इनका नाम है अनिल चौहान और ये भी पौड़ी से हैं, उत्तराखंड से हैं। तो इनका नाम भी आपने याद करना है, पूछा जाएगा। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री द्वारा किसके नेतृत्व में भू कानून के अध्ययन और परीक्षण के लिए समिति गठित की गई है? देखिए, उत्तराखंड में काफी समय से एक सख्त भू कानून बनाने की मांग चल रही है, ठीक है। इसी को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री जैसे ही बने पुष्कर सिंह धामी, इन्होंने एक समिति का गठन किया जुलाई 2021 में, ठीक है। इस समिति को सुभाष कुमार के नेतृत्व में गठित किया गया, ठीक है। और इस समिति ने इसी साल सितंबर 2022 में अपनी रिपोर्ट दी है, ठीक है। इसी के आधार पर एक कानून लाया जाएगा जो कि जो भूमि खरीद है उसको लेकर थोड़े से कानून को और ज्यादा सख्त किया जाएगा। जैसा आप सभी जानते हैं, जैसे ही उत्तराखंड नया राज्य बना था तो यहां पर भूमि खरीद काफी तेजी से बढ़ने लगी थी।
2002 में सरकार ने जो यहाँ पर बाहर के लोग आकर भूमि खरीद रहे थे, इसको रोकने के लिए एक प्रावधान किया। कब किया? 2002 में। प्रावधान यह था कि कोई भी व्यक्ति जो बाहर का व्यक्ति है, अगर उत्तराखंड में आता है, 500 वर्ग मीटर से ज्यादा भूमि वो नहीं खरीद सकता। कितनी लिमिट थी? 500 वर्ग मीटर की। लेकिन फिर क्या हुआ, 2007 में ये जो 500 वर्ग मीटर का जो लिमिट लगाई गई थी, इसको चेंज कर दिया गया, ये कर दी गई 250 वर्ग मीटर, ठीक है, यानी कि इसको कम कर दिया गया। अब कोई भी व्यक्ति 250 वर्ग मीटर से ज्यादा नहीं खरीद सकता, ये लिमिट लगा दी। लेकिन 2018 में इस लिमिट को खत्म कर दिया गया, 250 वाली को भी खत्म कर दिया। अब कोई भी व्यक्ति असीमित भूमि यहां पर खरीद सकता है, ठीक है। तो इसी का ज्यादा विरोध होने लगा और भू कानून की फिर ज्यादा मांग यहां पर बढ़ने लगी, जिसके लिए एक समिति बनाई गई सुभाष कुमार के नेतृत्व में। जुलाई 21 में इसका गठन हुआ और सितंबर 2022 में इसने अपनी रिपोर्ट दी। क्वेश्चन बनेगा, उत्तराखंड सरकार द्वारा किस वर्ष जो 250 वर्ग मीटर की लिमिट थी उसे समाप्त किया गया? आप बताएंगे 2018। 500 वर्ग मीटर की लिमिट कब लगाई गई थी? 2002। 500 को 250 वर्ग मीटर कब किया गया? 2007। ये तीनों वर्ष आपको याद करने हैं, ठीक है। चलिए, हर घर तिरंगा अभियान की घोषणा प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा कब की गई थी? काफी इंपॉर्टेंट ये इवेंट था, हर घर तिरंगा, इसकी घोषणा प्रधानमंत्री ने करी थी 31 जुलाई 2022 को, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। देखिए, 13 से 15 अगस्त के बीच में हर घर तिरंगा अभियान चलाया गया था, डेट आपको सबको पता है, लेकिन घोषणा कब हुई थी? ये होती है 31 जुलाई 2022 को। उन्होंने अपने मन की बात कार्यक्रम में इसकी अपील करी थी कि हमें ये मनाना चाहिए, तो इसे भी आपने याद करना है। कब से कब तक मनाया गया? 13 से 15 अगस्त। घोषणा कब हुई? 31 जुलाई 2022, ठीक है। उत्तराखंड से राज्यसभा के लिए निर्वाचित होने वाली पह-, दूसरी महिला कौन बनी है? देखिए, हाल ही में 2022 में राज्यसभा के लिए एक चयन हुआ जिनका नाम था डॉक्टर कल्पना सैनी। उत्तराखंड से राज्यसभा में चुनी जाने वाली ये अब तक की केवल दूसरी महिला हैं, ठीक है। क्वेश्चन बन सकता है। राज्यसभा की उत्तराखंड में 3 सीटें हैं। इनसे पहले जो मनोरमा शर्मा डोबरियाल थी ये चुनी गई थी, ये पहली महिला थी उत्तराखंड की जो राज्यसभा के लिए चुनी गई। दूसरी महिला कौन है? कल्पना सैनी, सैनी, ठीक है। तो इनका नाम आपने याद करना है। अगर बात करें, जैसे हमने बोला राज्यसभा की 3 सीटें हैं, एक तो कल्पना सैनी है, अन्य दो कौन-कौन हैं? तो अनिल बलूनी, नरेश बंसल, ये दो अन्य राज्यसभा के सांसद हैं उत्तराखंड से, ठीक है। तीनों के नाम आपने याद करने हैं।
इसी प्रकार लोकसभा सांसदों की अगर हम बात करते हैं, राज्यसभा हमने देख लिए, वर्तमान में लोकसभा सांसद पौड़ी से हैं तीरथ सिंह रावत, हरिद्वार से रमेश पोखरियाल निशंक, टिहरी से माला राज्यलक्ष्मी शाह, नैनीताल से अजय भट्ट और अल्मोड़ा से अजय टमटा। इनको भी आपने याद करना है, ठीक है। तो ये सारे सांसद हमने यहां पर देखे। सीएम हेल्पलाइन 1905 का उद्घाटन कब किया गया था? देखिए, सीएम हेल्पलाइन नंबर एक जारी किया गया 1905, इसका उद्घाटन 23 फरवरी 2019 में किया गया था, ठीक है। अगला है, अब हम अर्थव्यवस्था से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को यहां पर देखेंगे। वर्ष 2021-22 में राज्य की विकास दर में कितनी वृद्धि रहने का अनुमान है? तो देखिए, जो 21-22 का वर्ष था, यानी कि जो पूरा आपका 2022 वाला वर्ष है, इसमें राज्य की जो ग्रोथ है, एक विकास दर है, इसमें 6.13% की वृद्धि होने का अनुमान है। तो इसे आपने याद करना है, ऐसे वाले क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। कितनी वृद्धि का अनुमान है, यानी कि पिछले साल जितनी वृद्धि हुई थी उससे कितनी ज्यादा वृद्धि होगी, 6.13%, ठीक है। राज्य की अर्थव्यवस्था में विभिन्न क्षेत्रों का योगदान कितना प्रतिशत प्रतिशत है? तो देखिए, उत्तराखंड में कौन सा क्षेत्र कितना प्रतिशत योगदान देता है, कौन सबसे ज्यादा देता है, आपसे पूछा जाता है। तो राज्य में अगर हम अर्थव्यवस्था में अलग-अलग क्षेत्रों के योगदान की बात करें, प्राथमिक क्षेत्र केवल 12% योगदान देता है, द्वितीय क्षेत्र उत्तराखंड में लगभग 45% के करीब देता है, सबसे ज्यादा यही देता है, और तीसरा क्षेत्र जो है वो लगभग 43% योगदान देता है। तो इसे आपने याद करना है, पहला वाला 12, दूसरा 45, तीसरा 43, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो सर्वाधिक योगदान कौन देता है? दूसरा क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, जिसमें आपके उद्योग आते हैं। सबसे कम कौन देता है? प्राथमिक क्षेत्र, जिसमें आपकी कृषि आती है, ठीक है। वर्ष 2021-22 में राज्य की प्रति व्यक्ति आय कितनी अनुमानित है? देखिए, इस क्वेश्चन को आपसे इस तरीके से भी पूछा जाएगा कि 2021-22 में राज्य में प्रति व्यक्ति आय कितनी है, ठीक है। ये तो अनुमानित है, लेकिन इतनी ही आप मान के चलें कि ये सरकार ने आइडिया लगाया है कि जो 2022 का साल था इसमें जो प्रति व्यक्ति आय है वो कितनी रही है, वो रही है एक लाख छियानवे हजार दो सौ बयासी रुपए। पिछले साल कितनी थी? एक लाख बयासी हजार छह सौ अट्ठानवे प्रति वर्ष है ये, ठीक है, ये महीने का नहीं है, सालाना है। यहां पर प्रति व्यक्ति आय सालाना। तो एक व्यक्ति इस साल कितने कमा रहा था सालाना? एक लाख छियानवे हजार दो सौ बयानवे। पिछले साल ये कितनी थी प्रति व्यक्ति आय? एक लाख बयासी हजार छह सौ रुपए। तो दोनों आपने याद करना है, प्रति व्यक्ति आय डायरेक्ट आपसे पूछी जाएगी और ये आपके उत्तराखंड के हैं तो और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा।
प्रधानमंत्री जन धन योजना के आरंभ यानी 2014 में शुरू होती है प्रधानमंत्री जन धन योजना, आरंभ से लेकर के 31 मार्च 2022 तक प्रदेश में कितने खाते खोले गए हैं? इसी प्रकार का क्वेश्चन हमने एक 18 तारीख को पेपर हुआ है उसमें भी हमने देखा था। तो प्रधानमंत्री जन धन योजना 2014 से लेकर के मार्च 2022 तक उत्तराखंड में तीस लाख उनतालीस हजार चार सौ बयालीस खाते यहां पर खोले गए हैं जन धन योजना के तहत। इस नंबर को आपने याद करना है, तीस लाख चालीस हजार, ऐसे में याद कर लीजिए, ठीक है, तीस चालीस। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत 1 अप्रैल 2021 से 31 मार्च 2022 तक कितने ग्राहकों को कवर किया गया? ये दूसरी योजना है, इसमें कितने लोगों को कवर किया गया है? तो 1 अप्रैल 2021 से 2022 तक बाईस लाख बासठ हजार चार सौ बयालीस लोगों को यहां पे कवर किया गया है, ठीक है। वर्ष 2021-22 में बैंकों द्वारा उत्तराखंड में 31 मार्च 2022 तक प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के अंतर्गत नए सूक्ष्म उद्यमियों को कितने करोड़ रुपए का ऋण दिया गया है? ऐसे ही क्वेश्चन आपको बनेगा। तो देखिए 31 मार्च 2022 तक जो काफी प्रसिद्ध योजना है सरकार की प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, इसके तहत 2396 करोड़ रुपए अभी तक लोन दिया जा चुका है। इसे भी आपने याद करना है, ठीक है, नंबर पूछा जाएगा। वर्ष 2021-22 में प्राप्त कर संग्रह कितना था, यानी कि जो टैक्स सरकार ने वसूल किया वो कितना था। तो 2021-22 का जो लेटेस्ट आंकड़ा है ये आपका कर संग्रह आपका तेरह हजार तिहत्तर करोड़ रुपए था, ठीक है, इसे आपने याद करना है। 2021-22 में एसजीएसटी जो स्टेट का जीएसटी होता है 2021 की तुलना में कितना प्रतिशत अधिक था, यानी एसजीएसटी जो हमको 2020-21 में मिला यानी सरकार को, वो इस साल 2021-22 में कितना परसेंट बढ़ गया। 2020-21 में सरकार को जो रुपए मिले थे वो मिले थे 9,350 या 49 करोड़ के करीब। 2021-22 में जो मिला है वो मिला है 10,852 करोड़। कितना प्रतिशत ये बढ़ा है? 16% की एसजीएसटी यहां पर बढ़ी है। इसे आपने याद करना है, ठीक है। कितना प्रतिशत बढ़ा है एसजीएसटी पिछले साल की तुलना में? 16%। जीएसटी की बाहर की वस्तुओं से प्राप्त कर कितना अधिक है 2021-22 में? देखिए जीएसटी से बाहर की वस्तुएं यानी जिसमें आपकी जो पेट्रोलियम पदार्थ हैं वो आ जाता है, शराब आ जाती है, गैस आ जाती है, जिनके ऊपर जीएसटी नहीं लगता, ठीक है, जिन पे लगता है उनका तो हमने देख लिया एसजीएसटी में 16% अधिक है। जो गैर जीएसटी वाली वस्तुएं हैं उनमें कितना एक्स्ट्रा हमको इस बार मिला 2021-22 में, ये था चौबीस दशमलव 38%। ठीक है, तो एस जी एस टी 16% ज्यादा था और जो गैर जीएसटी है वो आपका लगभग 24.5% ज्यादा था पिछले साल से। वित्तीय वर्ष 2021-22 में राज्य कर विभाग के द्वारा कुल कर संग्रह कितना था? राज्य कर विभाग के द्वारा अगर हम बात करते हैं कुल कर संग्रह, ये तेरह हजार छह सौ सत्तानवे करोड़ रुपए था। इसे भी आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है, पिछले साल से कितना ज्यादा था ये? पिछले साल से आपका लगभग 11% ज्यादा था। इस बार का जो टोटल जो राज्य कर विभाग ने जमा किया है वो कितना ज्यादा था? 11%। ठीक है, अगला है राज्य में औद्योगिक इकाइयां एमएसएमई की संख्या मार्च 2022 तक कितनी है? देखिए राज्य के अंदर जो एमएसएमई इकाइयां हैं ये आपकी तिहत्तर हजार नौ सौ इकसठ हैं। जब राज्य बना था 9 नवंबर 2000 को, तब एमएसएमई की इकाइयां थी यहां पर चौदह हजार एक सौ तिरसठ। वर्तमान में कितनी है? तिहत्तर हजार नौ सौ इकसठ, यानी लगभग चौहत्तर हजार के करीब है। संपूर्ण भारत के परिप्रेक्ष्य में निर्यात की दृष्टि से वर्ष 2020-21 में उत्तराखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ था? तो देखिए पूरे भारत में किस राज्य का निर्यात में कितना प्रतिशत है, इस आधार पर एक रैंकिंग जारी करी गई और इस सूची में उत्तराखंड को 18वां स्थान मिला। यह क्वेश्चन आपसे पेपर में बन सकता है। पूरे भारत के निर्यात में अगर हम उत्तराखंड का निर्यात देखें तो ये मात्र 0.74% है। इसे भी आपने याद करना है। ठीक है, यानी कि पूरा भारत जितना निर्यात करता है, जितना एक्सपोर्ट करता है, उसमें उत्तराखंड का हिस्सा कितना है? 0.74%। और कौन से नंबर पर है? 18वें नंबर पर है उत्तराखंड। ठीक है, नीति आयोग द्वारा 25 मार्च 2022 को जारी एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2021 रिपोर्ट में उत्तराखंड को कौन सा स्थान मिला? तो इस सूची में उत्तराखंड को ओवरऑल अगर हम बात करें 17वां स्थान मिला और हिमालयी राज्यों की श्रेणी में उत्तराखंड को पहला स्थान मिला। इसे भी याद करेंगे। ठीक है, इस राज्य में state single window clearance system की शुरुआत कब करी गई थी? तो राज्य के अंदर state single window clearance system इसकी शुरुआत 21 दिसंबर 2015 को करी गई थी। यह भी इंपॉर्टेंट है, याद करेंगे। उत्तराखंड स्टार्टअप नीति कब आई थी? उत्तराखंड स्टार्टअप नीति 2018 में आई थी, इंपॉर्टेंट है। महिला उद्यमी विशेष प्रोत्साहन योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो महिला उद्यमी विशेष प्रोत्साहन योजना 15 अगस्त 2015 को आई थी। ठीक है, उत्तराखंड सरकार द्वारा विशेष ग्रामीण क्षेत्रों में विकास केंद्रों की स्थापना के लिए ग्रोथ सेंटर योजना कब शुरू की गई? देखिए, ग्रोथ सेंटर योजना ये शुरू की गई 2018 में, ठीक है। नंदा देवी हथकरघा एवं प्राकृतिक रेशा उत्कृष्ट केंद्र की स्थापना कहां की गई है? तो हथकरघा को लेकर के क्वेश्चन बनते हैं। नंदा देवी हथकरघा एवं प्राकृतिक रेशा उत्कृष्ट केंद्र ये आपके अल्मोड़ा के मटेना गांव में इसे स्थापित किया गया है, ठीक है, इसे भी याद करेंगे। नेक्स्ट है, उत्तराखंड खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड का गठन कब किया गया था? जो उत्तराखंड खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड है इसका गठन 17 अगस्त 2002 में किया गया था और इसका जो मुख्यालय है ये आपके देहरादून में स्थित है। क्वेश्चन बनेगा, उत्तराखंड खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड कहाँ है? देहरादून। 17 अगस्त 2002 में ये बना था, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की कुल जनसंख्या में कार्यशील जनसंख्या कितनी है? देखिए, इस क्वेश्चन को हमने जो अभी मॉक टेस्ट किया था उसमें भी मैंने करवाया था और मैंने आपको उसमें भी बोला ये क्वेश्चन Ukpsc का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। Ukpsc इसको पहले भी पूछ चुका है और आपको ये विंसर में भी मिल जाएगा। तो विंसर से आपके डायरेक्ट क्वेश्चन Ukpsc उठाता है। आगे भी हम कई सारे क्वेश्चन ऐसे देखेंगे। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड की जो टोटल जनसंख्या थी उसमें कार्यशील जनसंख्या जो है वो केवल 38.43% है। इसे आपने याद करना है, ठीक है। रोजगार को लेकर के यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट वर्ष हैं, कुछ इंपॉर्टेंट योजनाएं हैं जो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। श्रम आयुक्त संगठन की स्थापना कब की गई थी? श्रम आयुक्त संगठन राज्य सरकार ने इसे गठित किया था और इसे 2000 में बनाया गया था। राष्ट्रीय बाल श्रम परियोजना ये कब आई थी? ये केंद्र सरकार ने बनाई थी, ठीक है। राष्ट्रीय बाल श्रम योजना ये 1988 में आई थी। बंधुआ श्रमिक पुनर्वास योजना ये आपकी 2016 में आई थी, केंद्र सरकार इसे लाई थी। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना ये आई थी आपकी 2019 में, ठीक है। कौन लेकर आया था? प्रधानमंत्री मोदी, यानी कि केंद्र सरकार इसे लेकर आई थी। ई श्रम पोर्टल कब लॉन्च किया गया? अब ये नए क्वेश्चन है, करंट अफेयर में आएंगे, आपसे पूछे जाएंगे। तो राज्य में ई श्रम पोर्टल अगस्त 2021 में शुरू किया गया, केंद्र ने ही इसे शुरू किया था। उत्तराखंड कौशल विकास मिशन इसकी शुरुआत कब की गई? तो उत्तराखंड कौशल विकास मिशन 2013 में इसे शुरू किया गया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हैं रोजगार को लेकर के, श्रम को लेकर के, जो आपको याद करना है, ठीक है।
सतत विकास लक्ष्यों के सूचकांक का तीसरा संस्करण एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2020-21 नीति आयोग ने कब जारी किया? तो इसे नीति आयोग ने जारी किया था 3 जून 2021 को, ठीक है। और इस इंडेक्स में जो तीसरा संस्करण था, इस इंडेक्स में उत्तराखंड को चौथा स्थान दिया गया। इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान करना है, ठीक है। उत्तराखंड विजन 2030 के तहत राज्य के लिए 15 सतत विकास लक्ष्यों को कितने समूह में वर्गीकृत किया गया है? देखिए, उत्तराखंड ने सतत विकास के लिए जो टारगेट रखे हैं उनकी प्राप्ति के लिए 15 सतत विकास लक्ष्यों को चार ग्रुपों में बांटा है उत्तराखंड विजन 2030 के नाम से। ये चार वर्ग, ये चार समूह कौन-कौन से हैं? सतत आजीविका, मानव विकास, सामाजिक विकास, पर्यावरणीय स्थिरता। ये क्वेश्चन बन जाएगा आपसे कि इनमें से कौन सा वो वर्ग नहीं है। तो ये चारों वर्ग है जो आपको याद करना है, ठीक है। सतत विकास टारगेट को अचीव करने के लिए 2030 उत्तराखंड विजन करके एक डॉक्यूमेंट है, उसमें यह बताया गया है, ठीक है। अगला है, राज्य विधानसभा में वर्ष 2022-23 का बजट किसने पेश किया था या कब पेश किया गया था? तो देखिए, जो 2022-23 का बजट है, जो लेटेस्ट बजट है, ये 14 जून 2022 को पेश किया गया था, ठीक है। वित्त मंत्री कौन है? वित्त मंत्री हैं प्रेमचंद अग्रवाल, इन्होंने इसे पेश किया था। क्वेश्चन बन जाएगा, कितना बजट इन्होंने पेश किया उत्तराखंड का? इस बार का बजट था पैंसठ हजार पांच सौ इकतीस करोड़ रुपए। क्वेश्चन बनेगा, यानी इतना रुपए खर्च करेगी सरकार अगले एक वित्तीय वर्ष में। कितने करोड़ रुपए का बजट है? पैंसठ हजार पांच सौ इकहत्तर करोड़ का। अगर हम राजस्व प्राप्ति की बात करते हैं, ये तो खर्च का अनुमान है, बजट इतना रखा गया है, इतना रुपए एक साल में खर्च किया जाएगा। अगर हम राजस्व की बात करें कि कितना सरकार की अर्निंग हुई है या होगी, उनको अनुमान है अगले साल में 2022-23 में, ये अनुमान है इक्यावन हजार चार सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का, ठीक है। तो इसको आपने देखना है, खर्च सरकार इतना करेगी, अर्निंग सरकार इतना करेगी, दोनों संख्या आपसे पूछी जाएंगी। बताइए 2022-23 का बजट कितना है, राजस्व प्राप्ति कितनी है, ठीक है। अब यहां पर जो नवगठित मंत्रिमंडल है, जल्दी से उनको देख लेते हैं। वर्तमान में राज्य में खेल एवं युवा कल्याण मंत्री कौन है? तो वर्तमान में उत्तराखंड के खेल और युवा कल्याण मंत्री हैं रेखा आर्य, ठीक है, इनका नाम याद करेंगे। टोटल मुख्यमंत्री सहित अभी 8 मंत्री यहां पे शामिल हैं। जो खेल मंत्री हैं, युवा कल्याण मंत्री हैं, ये रेखा आर्य हैं। रेखा आर्य के पास इस मंत्रालय के अलावा महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास मंत्रालय भी इन्हीं के पास है, खाद्य मंत्रालय भी इन्हीं के पास है, नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता मंत्री भी रेखा आर्य हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट विभाग किसके पास हैं? रेखा आर्य के पास हैं, ठीक है।
अगले हैं मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, ये मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। सूचना मंत्री भी उत्तराखंड के यही हैं, गृह मंत्री भी यही हैं, औद्योगिक विकास मंत्री भी उत्तराखंड के यही हैं, इन्हीं के पास ये विभाग है। इसके अलावा खनन मंत्री भी यही हैं, आबकारी विभाग भी इन्हीं के पास है, पर्यावरण संरक्षण एवं जलवायु मंत्री भी पुष्कर सिंह धामी हैं, आपदा प्रबंधन और पुनर्वास मंत्री और साथ में नागरिक उड्डयन मंत्री। तो ये सारे विभाग किसके पास हैं? पुष्कर सिंह धामी के पास हैं, ठीक है। परिवहन मंत्री, लघु एवं सूक्ष्म उद्योग मंत्री, इसके अलावा समाज कल्याण मंत्री, अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री, ये कौन है? तो ये सारे इंपॉर्टेंट विभाग हैं। सीधा पूछा जाता है राज्य के परिवहन मंत्री का नाम बताइए, राज्य के समाज कल्याण मंत्री का नाम बताइए, राज्य के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री का नाम बताइए, आप बताएंगे चंदन राम दास, ठीक है। तो इनके पास ये ये विभाग हैं। अगले आते हैं वन मंत्री। उत्तराखंड के वन मंत्री कौन है? सुबोध उनियाल। तकनीकी शिक्षा मंत्री कौन है? सुबोध उनियाल। विद्यालय शिक्षा मंत्री, उच्च शिक्षा मंत्री, चिकित्सा स्वास्थ्य एवं चिकित्सा शिक्षा मंत्री, ये कौन है? ये हैं आपके धन सिंह रावत। शिक्षा से रिलेटेड महत्वपूर्ण जो विभाग हैं, चाहे वो बेसिक शिक्षा हो, चाहे वो मेडिकल शिक्षा हो, इन्हीं के पास हैं, ठीक है। कृषि एवं कृषक कल्याण मंत्री कौन है? गणेश जोशी। सैनिक कल्याण मंत्री गणेश जोशी, ग्रामीण विकास मंत्री भी गणेश जोशी हैं, ठीक है। वित्त मंत्री, शहरी विकास एवं आवास मंत्री, विधायी एवं संसदीय कार्य मंत्री, पुनर्गठन एवं जनगणना मंत्री, ये कौन है? प्रेमचंद अग्रवाल, ठीक है। इनसे पूछा जाएगा शहरी विकास मंत्री का नाम बताइए, आप जनगणना मंत्री का नाम बताइए, वित्त मंत्री का नाम बताइए, प्रेमचंद अग्रवाल आप नाम बताएंगे, ठीक है। लोक निर्माण विभाग मंत्री कौन है? पीडब्ल्यूडी का विभाग किसके पास है? पंचायती राज मंत्री कौन है? संस्कृति मंत्री, पर्यटन मंत्री, सिंचाई मंत्री उत्तराखंड के सतपाल महाराज हैं। तो इनका नाम भी आपने याद करना है। ये आठ प्रमुख कैबिनेट मंत्री हैं उत्तराखंड के, ठीक है। इनके विभाग कौन-कौन है सब हमने यहां पर देखा। अगला है गंगोत्री और यमुनोत्री के कपाट कब खुले? तो देखिए 2022 में 45 लाख से ज्यादा श्रद्धालुओं ने चार धाम यात्रा करी। कपाट की डेट आपसे पूछी जाती है कि इनके कपाट कब कब खोले गए। तो गंगोत्री और यमुनोत्री के कपाट 3 मई 2022 को खोले, केदारनाथ धाम के कपाट 6 मई को खोले गए और बद्रीनाथ धाम के कपाट 8 मई को खोले गए, ठीक है। और अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में सारे कपाट बंद कर दिए गए। तो इनको आपने याद करना है, खोलने की डेट आपसे पूछी जाएगी। 3 तारीख को गंगोत्री यमुनोत्री मई में, 6 तारीख को केदारनाथ धाम और 8 तारीख को बद्रीनाथ धाम, ठीक है।
Uksssc के कार्यवाहक अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया था? तो पिछले साल यानी कि इसी साल 2022 में काफी ज्यादा ये चर्चा में रहा Uksssc और जो अलग-अलग परीक्षाओं में धांधलियां यहां पर हुई थी। तो उसके जो अध्यक्ष थे एस राजू, उनको हटाया गया और एक कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। कार्यकारी अध्यक्ष थे प्रकाश थपलियाल। हालांकि बाद में इनको चेंज करके जो परमानेंट अध्यक्ष थे उनको लाया गया। वर्तमान में जो अध्यक्ष हैं गणेश सिंह मार्तोलिया, ये वर्तमान में उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष हैं। इन्हें आपने याद करना है, ठीक है। कार्यवाहक पूछेगा प्रकाश थपलियाल, ठीक है। गढ़वाल और कुमाऊं के बीच की दूरी व समय कम करने के लिए नजीबाबाद अफजलगढ़ बाईपास को मंजूरी दी गई है। इस बाईपास की लंबाई कितनी होगी? तो गढ़वाल और कुमाऊं के बीच की दूरी को कम करने के लिए एक बाईपास बनाया जा रहा है। बाईपास का नाम है नजीबाबाद अफजलगढ़ बाईपास। इसकी दूरी होगी लगभग बयालीस दशमलव पांच किलोमीटर, ठीक है। वर्ष 2021 की ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में उत्तराखंड को किस श्रेणी में रखा गया है? जो ease of business doing report आई है इसमें उत्तराखंड को अचीवर्स श्रेणी में रखा गया है। क्वेश्चन बनेगा किस श्रेणी में रखा है, आप बताएंगे अचीवर्स श्रेणी में रखा गया है। नीति आयोग द्वारा घोषित एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में उत्तराखंड को हिमालयी राज्यों में कौन सा स्थान मिला? ऊपर हमने इसके बारे में बात करी है, उत्तराखंड को पहला स्थान मिला था इस सूची में, इसे आपने याद करना है। ओवरऑल कितना मिला था? ओवरऑल उत्तराखंड सत्रहवें नंबर पे रहा था। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना की कुल लंबाई कितनी है? देखिए काफी महत्वाकांक्षी ये प्रोजेक्ट है, रेल प्रोजेक्ट है ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना। इसकी कुल लंबाई है एक सौ पच्चीस दशमलव दो शून्य किलोमीटर की और इसको टारगेट रखा गया है 2024 तक पूरा करने का, ठीक है। जैसे जो हमने ऊपर रोपवे देखे वो जून 2026 है, इसका टारगेट 2024 है, ठीक है। कितनी लंबाई है? एक सौ पच्चीस दशमलव बीस किलोमीटर। इस पूरी रेल परियोजना में कितने पुल बनाए जाएंगे? क्वेश्चन बनता है आपसे। इस पूरी परियोजना के अंदर 16 पुल बनाए जाएंगे, 17 सुरंग बनाई जाएंगी, बारहवां, बारह रेलवे स्टेशन बनाए जाएंगे, ठीक है। इसे भी आपने याद करना है। कुछ इंपॉर्टेंट बातें ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना को लेकर के। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल लाइन के लिए पहला सर्वे किसने करवाया था? तो काफी इंपॉर्टेंट परियोजना है, 2024 में पूरी होने की उम्मीद है। इसके लिए पहला सर्वे लगभग 100 साल पहले 1919 में उस समय जो गढ़वाल के डेप्यूटी कमिश्नर थे जे एम क्ले, इनके द्वारा करवाया गया था, ठीक है। इसीलिए एक क्वेश्चन हम देखते हैं कि इसका निर्माण किसने किया है या इसकी योजना किसने बनाई है इस परियोजना की। तो योजना में जे एम क्ले का नाम आता है, जिसने सबसे पहले इसका सर्वे करवाया था इस रेल प्रोजेक्ट के लिए, ठीक है।
इसके बाद 1927 में दोबारा से अंग्रेजों के द्वारा सर्वे कराया जाता है। आज़ादी के बाद जो सर्वे यहाँ पर करवाया गया ये हुआ 1996 में, ठीक है, इसी प्रोजेक्ट के लिए। ये ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना कोई आज का प्रोजेक्ट नहीं है, काफी समय से इसको लेकर योजनाएं बन रही हैं। तो सबसे पहले 1919 में क्ले ने करवाया था, फिर 1927 में हुआ अंग्रेजों के द्वारा, फिर 1996 में उस समय जो रेल राज्य मंत्री थे भारत सरकार के सतपाल महाराज, उनके द्वारा 1996 में सर्वे यहां पर करवाया गया, ठीक है, और इसको आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाएगा। नीति आयोग द्वारा हिमालयी राज्य क्षेत्रीय परिषद का गठन कब किया गया था? तो देखिए, नीति आयोग ने हिमालयी राज्य क्षेत्रीय परिषद का गठन किया है, इसका गठन 2017 में हुआ था, ठीक है। जो हिमालयी क्षेत्र हैं, जिसमें हिमालयी राज्य जो पहाड़ी राज्य हैं वो शामिल हैं, इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट के राज्य शामिल हैं, ठीक है। इनके विकास के लिए एक परिषद बनाई गई। जैसा आप जानते हैं भारत में अलग-अलग परिषदें हैं, पूर्वोत्तर क्षेत्रीय परिषद है, उत्तर क्षेत्रीय परिषद है, इस तरीके से। तो हिमालयी राज्य क्षेत्रीय परिषद भी उन्हीं में से एक आप मान लीजिए, अलग सी है, नीति आयोग ने बनाई है, 2017 में इसका गठन किया गया था। इस परिषद में कौन-कौन शामिल हैं? तो देखिए, पहाड़ी राज्य में कौन-कौन आते हैं? हिमाचल, उत्तराखंड, इसके अलावा दो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर, लद्दाख, और इसके अलावा जो आठ आपके नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं वो सभी इसमें शामिल हैं, ठीक है। कितने वर्षों के बाद एयर इंडिया का मालिकाना हक वापस टाटा समूह को मिला? तो करंट अफेयर में ये सब आपको पढ़ने हैं। एयर इंडिया का मालिकाना हक वापस से टाटा समूह को मिला है उनहत्तर वर्षों के बाद, इसे आपने याद करना है, ठीक है। अगला है पद्म पुरस्कार 2022 और इसमें उत्तराखंड की क्या स्थिति रही, उत्तराखंड के किन व्यक्तियों को यह अवार्ड दिया गया। देखिए, पद्म पुरस्कार 2022 की बात करें, उत्तराखंड से जनरल बिपिन रावत को पद्म विभूषण दिया गया, विक्टर बनर्जी को पद्म भूषण दिया गया और वंदना कटारिया, माधुरी बर्थवाल, बसंती देवी को पद्मश्री दिया गया। तो पांच पद्म अवार्ड उत्तराखंड को मिले 2022 में, जिसमें एक पद्म विभूषण, एक पद्म भूषण और तीन पद्मश्री शामिल थे, ठीक है। इनके बारे में थोड़ी-थोड़ी बातें हैं जहां से क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं, उनको देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं देश के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत की। इनको मरणोपरांत ये पुरस्कार दिया गया पद्म विभूषण का। आप जानते हैं 8 दिसंबर 2021 को हेलीकॉप्टर दुर्घटना में इनका निधन हो जाता है। जो जनरल रावत थे ये पौड़ी गढ़वाल से संबंधित थे। पौड़ी का जो सेण गांव है ये इनका मूल गांव था, ठीक है। पूछा गया था पेपर में कि जनरल बिपिन रावत कहां से थे, पौड़ी से थे। इनका संबंध किस राइफल से था, तो जनरल बिपिन रावत पांच बटे ग्यारह गोरखा राइफल से संबंधित थे, ठीक है। तो इनको आपने याद करना है, इन्हें पद्म विभूषण मिला है।
दूसरे व्यक्ति हैं विक्टर बनर्जी, काफी प्रसिद्ध एक्टर हैं, ठीक है, अभिनेता हैं, इनको पद्म भूषण दिया गया है, ठीक है। विक्टर बनर्जी मसूरी के हैं, मसूरी के ये रहने वाले हैं और उत्तराखंड आंदोलन जो चला था, राज्य आंदोलन, उसे पूरी दुनिया में जो फैलाने का या पूरी दुनिया को उसकी जानकारी देने का जो श्रेय जाता है वो विक्टर बनर्जी को जाता है, ठीक है। तो इसे भी आपने याद करना है, कलाकार हैं, अभिनेता हैं। इसके अलावा तीन महिलाओं को यहां पर पद्मश्री भी दिया गया। वंदना कटारिया को आप सभी जानते हैं, हॉकी की प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं, ओलंपिक में हैट्रिक लगाने वाली भारत की पहली महिला हैं। कौन? वंदना कटारिया। इनको भी पद्मश्री यहां पर दिया गया। दूसरी महत्वपूर्ण महिला है माधुरी बर्थवाल। माधुरी बर्थवाल एक लोक गायिका हैं और लोक गीतों का संरक्षण करने के लिए इनको जाना जाता है। माधुरी बर्थवाल काफी फेमस उत्तराखंड की लोक गायिका हैं। बसंती देवी की बात करें तो बसंती देवी काफी प्रसिद्ध समाज सेवी हैं, इनको आपने याद करना है, ठीक है। जो कोसी बचाओ आंदोलन है, ठीक है, उसके लिए भी इनको जाना जाता है। कोसी नदी को दोबारा से पुनर्जीवित करने का जो श्रेय जाता है वो भी बसंती देवी को जाता है, ठीक है। तो इनको भी आपने याद करना है, पूछा जाएगा। ये पिथौरागढ़ की हैं, ठीक है। माधुरी बर्थवाल की बात करें, ये लैंसी डॉन की हैं, इन्हें भी आपने याद करना है, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 किस राज्य को प्रदान किया गया? देखिए, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन जो आपका पुरस्कार है 2022 का, ये दिया गया उत्तराखंड को। इसे आपने याद करना है, ठीक है। किसको मिला है? उत्तराखंड को। उत्तराखंड को ये अवार्ड 2020 के लिए मिला है, ठीक है। दो अवार्ड दिए गए थे, एक 2019 का सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार और एक 2020 का। 2019 का जो अवार्ड था वो एनडीआरएफ को मिला, एनडीआरएफ की 8वीं और 9वीं बटालियन को मिला। 2020 का जो अवार्ड था वो उत्तराखंड को मिला। तो इसे आपने याद करना है, ठीक है, पूछा जाएगा। जो ये प्रदान किए गए हैं 2022 में दिए गए हैं, 24 जनवरी 2022 को। इंडियन ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में पुरुष एकल खिताब जीतने वाले तीसरे भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इनके बारे में हमने ऊपर भी बात करी थी, तीसरे भारतीय बने हैं लक्ष्य सेन, इनका नाम आपने याद करना है। किस खेल से संबंधित है लक्ष्य सेन? बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं। संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? तो देखिए, संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार, इससे राज्य के दो व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है और 18 तारीख के पेपर में यह क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। कौन कौन है? एक है प्रसिद्ध लोक गायक नरेंद्र सिंह नेगी, इनको यह अवार्ड दिया गया है संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार, ठीक है।
जो नरेंद्र सिंह नेगी हैं, इनको 2019 के लिए संगीत नाटक अकेडमी दिया गया। और जो दीवान सिंह बजेली हैं, इनको 2018 का संगीत नाटक अकेडमी मिला है। दोनों को ये इसी साल में मिला है, 2002 में इनको अवार्ड प्रदान किए गए हैं, लेकिन कब के हैं? इनको 2019 में दिया गया था, इनको 2018 का संगीत नाटक अकेडमी पुरस्कार दिया गया। इनको आपने याद करना है, ठीक है। दीवान सिंह बजेली आपके अल्मोड़ा के हैं, नरेंद्र सिंह नेगी आपके पौड़ी के हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, उत्तराखंड के कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो जो नेशनल टीचर्स अवार्ड है, राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार, ये उत्तराखंड के दो शिक्षकों को दिया गया, प्रदीप नेगी और कौस्तुभ चंद्र जोशी। इन दोनों को 2022 का राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार सम्मानित किया गया, ठीक है। तीलू रौतेली पुरस्कार 2022 से कितनी महिलाओं को सम्मानित किया गया? देखिए, तीलू रौतेली जो पुरस्कार है 2022, इसमें 12 महिलाओं को सम्मानित किया गया, ठीक है। इसके अलावा शैलेश मटियानी जो पुरस्कार है 2022 जो शिक्षकों को दिया जाता है राज्य लेवल पर, यह उनतालीस शिक्षकों को दिया गया। इसके अलावा जो आंगनबाड़ी पुरस्कार था ये 35 महिलाओं को दिया गया। तो दोनों आपने याद करना है, तीलू रौतेली 12 महिलाओं को, इसके अलावा जो शैलेश मटियानी पुरस्कार है उनतालीस लोगों को और आंगनबाड़ी पुरस्कार 35 महिलाओं को दिया गया, ठीक है। वर्ष 2022 का केदार सिंह रावत पर्यावरण पुरस्कार किसे दिया गया है? देखिए, 2022 का जो केदार सिंह रावत पर्यावरण पुरस्कार है ये सच्चिदानंद भारती को दिया गया है। सच्चिदानंद भारती पौड़ी गढ़वाल के हैं, पानी राखो आंदोलन के लिए जाने जाते हैं, कई बार हमने इनके बारे में पढ़ा है, ठीक है। केदार सिंह रावत पुरस्कार इनको मिला है 2022 का। और जो सच्चिदानंद भारती हैं इनको लेकर भी एक क्वेश्चन आपसे बना था। सच्चिदानंद भारती मूल रूप से क्या हैं? पेशे से ये एक शिक्षक हैं, तो इसे भी आपने याद करना है, ये एक टीचर हैं, ठीक है। पानी राखो आंदोलन के लिए जाने जाते हैं। इस अवार्ड की शुरुआत कब की गई थी? इस अवार्ड को 2014 में शुरू किया गया था। उत्तराखंड को रक्तदान अमृत महोत्सव में राष्ट्रीय स्तर पर कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? देखिए, उत्तराखंड को रक्तदान अमृत महोत्सव, ये रक्तदान अमृत महोत्सव 17 सितंबर से लेकर के 1 अक्टूबर 2022 के बीच में चलाया गया। 17 सितंबर को पीएम मोदी का जन्मदिन था और 1 अक्टूबर तक इस अभियान को चलाया गया रक्तदान अमृत महोत्सव। इस दौरान लोगों से रक्तदान की अपील की गई और कई सारे लोगों ने इसमें रक्तदान किया और भाग लिया। पूरे देश में उत्तराखंड में आठ हजार छह सौ।
बहत्तर यूनिट रक्त यहां पर जमा किया गया और उत्तराखंड को दूसरा स्थान मिला था पूरे देश में। तो इसे भी आपने याद करना है, ये पूछा जा सकता है। उत्तराखंड गौरव सम्मान 2022 कितने व्यक्तियों को दिया गया है? देखिए, राज्य स्थापना दिवस पर 9 नवंबर को हर साल गौरव सम्मान दिए जाते हैं। 2021 से इनकी शुरुआत की गई है। 2022 के लिए भी पांच लोगों को चुना गया, जिसमें गिरीश तिवारी गिरदा, वीरेंद्र डंगवाल, जनरल बिपिन रावत, अजीत डोभाल और प्रसून जोशी शामिल हैं। इन पांचों व्यक्तियों को उत्तराखंड गौरव सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया। ठीक है, 2021 में किस किस को दिया गया था? 2021 से शुरुआत हुई है, तो 2021 में ND Tiwari, Anil Prakash Joshi, Ruskin Bond, Bachendri Pal और नरेंद्र सिंह नेगी को दिया गया था। तो इनको आपने याद करना है। ठीक है, इनको देने की घोषणा हुई 2021 के लिए, इनको चुना गया, हालांकि इनको प्रदान नहीं कर पाए और इनको 2022 में दिया गया। सभी को एक साथ जो यहां पर लेंगे अवार्ड, उनको 2022 में प्रदान किया गया। ठीक है, तो इसे आपने याद करना है। 2022 में भी पांच लोगों को मिला, उनके नाम हमने देखे। 21 में भी पांच लोगों को मिला, उनके नाम हमने देखे। नेक्स्ट है, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश बने जस्टिस सुधांशु धूलिया का संबंध किस जनपद से है? देखिए, जस्टिस सुधांशु धूलिया ये उत्तराखंड हाईकोर्ट में भी जज रहे, इसके बाद ये गुवाहाटी हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश भी रहे। ठीक है, वर्तमान में अब इनको सुप्रीम कोर्ट में जज बनाया गया है। ये उत्तराखंड के पौड़ी जिले से संबंधित हैं, तो इन्हें आपने याद करना है। 1960 में लैंसडाउन में इनका जन्म हुआ था, तो पौड़ी जिले से इनका संबंध है। ठीक है, उत्तराखंड हाईकोर्ट में भी जज रहे, गुवाहाटी हाईकोर्ट के ये मुख्य न्यायाधीश रहे, वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट में जज हैं। अगर हम उत्तराखंड हाईकोर्ट की बात करते हैं तो उत्तराखंड हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है? अभी वर्तमान में है विपिन सांघी। ठीक है, ये उत्तराखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। कौन से क्रम के हैं? तो ये उत्तराखंड के बारहवें मुख्य न्यायाधीश हैं, इनको भी आपने याद करना है। असम राइफल के महानिरीक्षक बने मेजर जनरल विकास लखेड़ा का संबंध किस जनपद से है? असम राइफल काफी पुरानी है, काफी प्रसिद्ध है और इसके महानिरीक्षक बने हैं राज्य के विकास लखेड़ा। इनका संबंध टिहरी गढ़वाल से है, इन्हें आपने याद करना है। ठीक है, अगले हैं, राज्य सरकार द्वारा मुख्य सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो राज्य सरकार ने मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया है अनिल चंद्र पुनेठा को। ठीक है, इनको भी आपने याद करना है, आंध्र प्रदेश के मुख्य सचिव ये रह चुके हैं। किस वर्ष उत्तराखंड में पहली बार हिम तेंदुओं की गणना की गई थी?
देखिए, उत्तराखंड ने अपने यहाँ हिम तेंदुओं की गणना करवाई सबसे पहले 2022 में, यानी इसी साल हिम तेंदुओं की गणना करी गई। लगभग एक साल तक इनकी गणना चली और गणना के बाद जो जिन, जिन्होंने इसकी गणना करी उन्होंने बताया कि उत्तराखंड में लगभग 50 के करीब हिम तेंदुए वर्तमान में निवास करते हैं। तो कितनी संख्या है, एग्जैक्ट संख्या तो नहीं बताई गई है, लेकिन यह बताया गया है कि 50 के ज्यादा हैं यहां पर हिम तेंदुए। बस आपने इतना याद करना है, पहली बार गणना 2022 में ही हुई है। ठीक है, उत्तराखंड की किन दो नर्सों को राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो देखिए, उत्तराखंड की दो नर्सों को फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार दिया गया, राष्ट्रपति के द्वारा ये अवार्ड दिए जाते हैं। तो किन किन को दिया गया? शशिकला पांडे और गंगा जोशी को 2021 के लिए जो राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार था नर्सों का, ये दिया गया। कब प्रदान हुआ इनको? 7 नवंबर 2022 को, यानी कि करंट अफेयर का काफी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। ठीक है, उत्तराखंड सरकार ने वीरता पुरस्कारों की राशि को कितना गुना तक बढ़ा दिया है? देखिए, उत्तराखंड सरकार ने जो वीरता पुरस्कार हैं, जिसमें आपके परमवीर चक्र, महावीर चक्र, अशोक चक्र, कीर्ति चक्र, शौर्य चक्र, जो ये वीरता पुरस्कार हैं, इसमें पहले उत्तराखंड सरकार जो थी वो 3 से 30 लाख के बीच में रुपए देती थी। ठीक है, लेकिन अब इसको लगभग 5 गुना तक बढ़ा दिया है और इसे बढ़ाकर 15 से 50 लाख कर दिया गया है। तो इसे आपने याद करना है, क्वेश्चन बन सकता है। संघ लोक सेवा आयोग की संयुक्त रक्षा सेवा सीडीएस की परीक्षा में पहला स्थान किसने हासिल किया? तो सीडीएस की परीक्षा में पहला स्थान हल्द्वानी के हिमांशु पांडे ने हासिल किया है। ठीक है, राज्य में कुल कितनी ग्राम पंचायतें हैं? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। देखिए, उत्तराखंड में वर्तमान में टोटल 7,791 ग्राम पंचायतें हैं। ठीक है, और एक ऐसा प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है कि उत्तराखंड में ग्राम पंचायतों को यह अधिकार दिया जा रहा है कि ये भी टैक्स लगा सकते हैं। तो ग्राम पंचायतों को कर लगाने की अनुमति प्रदान करना, उनको शक्तियां प्रदान करना, अधिकार प्रदान करने की संभावनाएं यहां पर व्यक्त की जा रही हैं। तो आपको याद करना है कितनी ग्राम पंचायतें हैं, 7,791। ठीक है, वर्ष 2023 में देश की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना बन जाएगी। देखिए, वर्ष 2023 में, कौन सा वर्ष? 2023 मार्च में देश की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना बनेगी टिहरी जल विद्युत परियोजना। आप जानते हैं टिहरी जल विद्युत परियोजना का जो उत्पादन क्षमता है वो 2400 मेगावाट है, लेकिन वर्तमान में इससे केवल 1400 मेगावाट का बिजली उत्पादन होता है। ठीक है, मार्च 2023 में जो इसका तीसरा चरण है 1000 मेगावाट का, वो शुरू हो जाएगा और ये अपनी पूरी क्षमता 2400 मेगावाट बिजली उत्पादित करने लगेगा और देश का सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना ये बन जाएगी।
वर्तमान में जो सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना है अभी भारत की, वो है सतलुज जल विद्युत परियोजना, जो 1500 मेगावाट की बिजली उत्पादित करती है। जब अगले साल मार्च 2023 में इसको शुरू किया जाएगा, ये कितना करेगा? 2400 मेगावाट। ठीक है, राज्य में जल जीवन मिशन के तहत पिंडर नदी को किस नदी से जोड़ने की योजना पर काम चल रहा है? तो देखिए, राज्य के अंदर जल जीवन मिशन के तहत दो नदियों को आपस में जोड़ने की बात चल रही है, जिसमें पिंडर नदी को कोसी नदी से जोड़ा जाएगा। ठीक है, पिंडर नदी का जो धारा है उसका धारा प्रवाह को बदला जाएगा और उसके जल को पिंडर कोसी नदी में डाला जाएगा। तो ये घटना यहां पर हो रही है जल जीवन मिशन के तहत। इन दोनों को, पिंडर और कोसी को आपस में जोड़ा जाएगा। तो इसे आपने याद करना है, क्वेश्चन बन जाएगा। राज्य में प्रति व्यक्ति औसत आय कितनी हो गई है? जैसे मैंने ऊपर आपको बताया, वर्तमान में एक लाख छियानवे हजार दो सौ बयासी है और पिछले साल कितनी थी? एक लाख बयासी हजार छह सौ अट्ठानवे। ठीक है, इसे भी याद करेंगे। विश्व का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप कहां स्थापित किया जाएगा? तो दुनिया का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप ये नैनीताल में बनाया जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, लिक्विड मिरर टेलीस्कोप न केवल भारत का, विश्व का पहला होगा और इसे कहां स्थापित किया जाएगा? नैनीताल में। ये जो आपका टेलीस्कोप होगा, अंतरिक्ष की जो हलचल होती है अंतरिक्ष में, उनको इससे देखा जा सकता है। ठीक है, इसे भी आपने याद करना है। इसके अलावा आप सभी जानते हैं नैनीताल में ही मुक्तेश्वर में एक डॉपलर जो रडार है उसे भी स्थापित किया गया है। उत्तराखंड में पहला डॉपलर रडार मुक्तेश्वर में ही स्थापित किया गया था। ये पर्यावरणीय जो घटना है उनके बारे में आपको बताता है ये रडार। उत्तराखंड में दूसरा डॉपलर रडार स्थापित किया जा चुका है और इसे टिहरी के सुरकुंडा में स्थापित किया गया है। ठीक है, राज्य सरकार ने कितने नए सैनिक स्कूल खोलने का फैसला किया है? तो देखिए, राज्य सरकार ने दो नए सैनिक स्कूल खोलने का फैसला किया है, तो इसे आपने याद करना है। वर्तमान में उत्तराखंड में केवल एक सैनिक स्कूल है जो कि घोड़ाखाल नैनीताल में आपका आता है। राज्य सरकार ने अब फैसला किया है दो नए सैनिक स्कूल खोलने का, जिसमें देहरादून में राजीव गांधी नवोदय विद्यालय और रुद्रपुर में A N Jha inter college हैं, इन्हें सैनिक स्कूल बनाया जाएगा। तो इसे आपने याद करना है, जब ये दोनों बन जाएंगे उत्तराखंड में सैनिक स्कूल तीन हो जाएंगे। Education world India school ranking 2022-23 में देहरादून के किस स्कूल ने देश में पहली रैंक हासिल करी थी? तो एक और रैंकिंग आई है education world India school ranking की, इसमें देहरादून के दो स्कूल थे, एक था the Doon school और एक था वेहलम बॉयज स्कूल। इन दोनों को संयुक्त रूप से पहला स्थान मिला है पूरे देश में, दून स्कूल को और वेल्हम बॉयज स्कूल को। ठीक है, गर्ल्स में भी गर्ल्स बोर्डिंग स्कूल है जो आपका वहलम गर्ल्स, उसे भी देश में दूसरा स्थान मिला है, तो उसे भी आपने याद करना है। इन दोनों को पहला और गर्ल्स वाले में गर्ल्स वहलम स्कूल को दूसरा स्थान मिला है, ठीक है। प्रसिद्ध गीत चैत की चेतावली के संगीतकार कौन है? देखिए उत्तराखंड में ये गीत काफी ज्यादा फेमस हुआ था और इस गीत में जो संगीत दिया है, इस गीत के जो संगीतकार हैं गुंजन डंगवाल, इसके संगीतकार हैं, ठीक है। गुंजन डंगवाल का 18 जून 2022 में निधन हो गया है। सड़क दुर्घटना में इनका निधन हुआ। इनका ये गीत काफी ज्यादा फेमस हुआ था उत्तराखंड में, तो इनको भी आपने याद करना है, ठीक है। मात्र 26 वर्ष के ये थे, टिहरी गढ़वाल से इनका संबंध था, ठीक है। भारत सरकार द्वारा बंधुआ मजदूरी उन्मूलन अधिनियम कब बनाया गया था? तो देखिए भारत सरकार ने बंधुआ मजदूरी उन्मूलन अधिनियम ये 1976 में बनाया था, ठीक है। यह जो अधिनियम था इसके लिए अवधेश जो कौशल थे, खनन माफिया से लड़ने के लिए इनको जाना जाता है। इन्होंने इंदिरा गांधी से मुलाकात करी, इसके खिलाफ जो मजदूरों का शोषण किया जा रहा था उनके लिए इन्होंने आवाज उठाई। उस समय की प्रधानमंत्री से इन्होंने मुलाकात करी और उसी के बाद ये आपका बंधुआ मजदूरी उन्मूलन अधिनियम आया था। तो महत्वपूर्ण योगदान था अवधेश कौशल का। इनको खनन माफिया से लड़ने के रूप में भी जाना जाता है। 12 जुलाई 2022 में इनका निधन हो गया, तो इनको भी आपने याद करना है। क्वेश्चन बन जाता है कि अवध ख-, अवैध खनन से लड़ने के लिए किसको जाना जाता है? खनन माफिया से लड़ने के लिए अवधेश कौशल को जाना जाता है, ठीक है। प्रसिद्ध साहित्यकार शेखर जोशी का जन्म राज्य के किस जनपद में हुआ था? देखिए शेखर जोशी काफी फेमस साहित्यकार हैं और इनका भी 4 अक्टूबर 2022 को निधन हो गया। इनको जो ये संबंधित हैं ये अल्मोड़ा जिले से संबंधित हैं, ठीक है। अल्मोड़ा का 1932 में इनका जन्म हुआ था। इनकी कुछ इंपॉर्टेंट कहानियां जैसे कोशी का घटवार, दाजू, ये दोनों रचनाएं पेपर में पूछी गई हैं। बदबू, मेंटल, नौरंगी बीमार है, पेड़ की याद, ये इनकी प्रमुख कहानियां हैं जो आपको याद करना है, ठीक है। इनकी जो ये कहानी है दाजू, इसके ऊपर फिल्म भी बन चुकी है और ये पेपर में भी आ चुकी है, ठीक है। इनके कुछ इंपॉर्टेंट उपन्यास हैं जैसे साथ के लोग, मेरा पहाड़, चींटी के पर, अतमूसक उवाच और हलवाला। ये सारी रचनाएं किसकी हैं? ये सारी रचनाएं शेखर जोशी की हैं, ठीक है। एन इंट्रोडक्शन टू उत्तराखंड पुस्तक किसकी रचना है? एन इंट्रोडक्शन टू उत्तराखंड ये रचना है केदार सिंह फोनिया की, ठीक है। इनका नाम भी आपने याद करना है। केदार सिंह फोनिया भी काफी इंपॉर्टेंट व्यक्ति थे, काफी सारी इनकी रचनाएं हैं, विधायक भी ये रह चुके थे।
इनका भी निधन हो गया 14 अक्टूबर 2022 को, ठीक है। इनकी ये रचना आपको याद करनी है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट रचनाएं यहां पर हैं, जैसे trek in Uttarakhand, travels guide to Uttarakhand, the valley of flowers, ये सारी रचनाएं इनकी हैं। खास तौर पर उत्तरांचल से उत्तराखंड के 12 वर्ष और उत्तरांचल राज्य निर्माण का संक्षिप्त इतिहास, ये शुरुआत की दो और लास्ट की दो आपको याद करनी है। हालांकि सारी आपको पढ़नी है एक बार, जितनी याद रह जाए आपके लिए बोनस है, लेकिन ये शुरुआत की दो और लास्ट की दो आपको पता होनी चाहिए। किसकी रचनाएं हैं? केदार सिंह फोनिया की, ठीक है। नेक्स्ट है, देहरादून में बलूनी क्लासेस की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए ये क्वेश्चन भी आपको यहां पर मिलेगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बलूनी क्लासेस उत्तराखंड में काफी विश्वसनीयता इनको माना जाता है और इसके संस्थापक कौन-कौन थे? इनके संस्थापक थे नवीन बलूनी और विपिन बलूनी। इन दोनों ने बलूनी क्लासेस को 2006 में शुरू किया और बाद में जाकर इन्होंने बलूनी स्कूल को भी स्थापित किया, ठीक है। ग्रीन स्कूल कॉन्सेप्ट के जनक कौन माने जाते हैं? देखिए ग्रीन स्कूल कॉन्सेप्ट ऐसा स्कूल जहां पर जो पृथ्वी के पांच मूल तत्व हैं, जिसमें पृथ्वी, जल, हवा, अग्नि, आकाश शामिल हैं, यानी जीवन के जो पांच मूल तत्व हैं, पृथ्वी, जल, हवा, अग्नि और आकाश, इन मूल तत्वों पर आधारित स्कूलों को ग्रीन स्कूल बोला जाता है। और इस कॉन्सेप्ट के जो जनक माने जाते हैं वीरेंद्र रावत माने जाते हैं, ठीक है। वीरेंद्र रावत टिहरी से संबंधित हैं, टिहरी में इनका जन्म हुआ था। वीरेंद्र रावत ने पहला ग्रीन स्कूल 2010 में खोला, गुजरात के अहमदाबाद में इन्होंने ग्रीन स्कूल खोला था। और उनके इस कॉन्सेप्ट से उस समय जो गुजरात के मुख्यमंत्री थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इतने प्रभावित हुए, उन्होंने वीरेंद्र रावत को अपना सलाहकार भी नियुक्त किया था। तो काफी इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं, टिहरी गढ़वाल से संबंधित हैं, ग्रीन स्कूल कॉन्सेप्ट के जनक हैं, 2010 में पहला खोला अहमदाबाद में, ठीक है। गीतकार and ad Guru of India के नाम से प्रसिद्ध प्रसून जोशी का संबंध किस जनपद से है? तो एड गुरु ऑफ इंडिया किसे कहते हैं? ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का है। तो एड गुरु ऑफ इंडिया के नाम से प्रसून जोशी को जाना जाता है, ये आपके अल्मोड़ा जिले से संबंधित हैं, ठीक है। वर्तमान में प्रसून जोशी जो फिल्म सेंसर बोर्ड है उसके अध्यक्ष हैं। गंगोत्री गौमुख क्षेत्र में भोज वृक्ष के संरक्षण के प्रयास किसने किए थे? तो ये क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। गंगोत्री गौमुख क्षेत्र में भोज वृक्ष के जो आपके पेड़ हैं, भोजपत्रों के जो वृक्ष हैं, इनके संरक्षण के लिए काफी कार्य किए थे प्रसिद्ध पर्वतारोही हर्षवंती बिष्ट ने। इनका नाम भी आपने याद करना है, ठीक है। गंगोत्री ग्लेशियर को बचाने के लिए गंगोत्री क्षेत्र में जो भोजपत्र के वृक्ष हैं उनके संरक्षण का कार्य हर्षवंती बिष्ट ने किया था। हर्षवंती बिष्ट जो है भारतीय पर्वतारोहण संस्थान की अध्यक्ष हैं और इस संस्थान की, भारतीय पर्वतारोहण संस्थान की ये पहली महिला अध्यक्ष हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है, कोसी की पुनरुद्धारक के रूप में जाना जाता है। तो इनके बारे में हम ऊपर बात कर चुके हैं, बसंती देवी, जिनको 2022 में पद्मश्री भी दिया गया था, कोसी नदी के पुनरुद्धारक के रूप में इनको जाना जाता है। ठीक है, तो इनका नाम भी आपने याद करना है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा विंसर ईयर बुक 2023, जिसमें 2022 का पूरा करंट अफेयर शामिल था, उसे हमने यहाँ पे कवर किया। पूरी किताब के जो करंट अफेयर वाला पोर्शन था उसको हमने खत्म किया। इसके अलावा जो उत्तराखंड की प्रमुख नीतियां हैं, उत्तराखंड की प्रमुख योजनाएं हैं, ज्यादा चेंजेस नहीं हैं जो पिछली वाली विंसर थी और जो नई वाली विंसर है। तो योजनाएं, नीतियां और जो बाकी का क्वेश्चन है जो विंसर्स आपके बनते हैं उनको ऑलरेडी हम विंसर सीरीज में कवर कर चुके हैं, उसको आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.